देश की 140 करोड़ जनता को मेरा सादर प्रणाम और नमस्कार। मैं अर्जुन राम मेघवाल, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, आगामी चुनाव से पहले आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विचार और जनता के लिए किए गए कल्याणकारी कार्य बताने के लिए उपस्थित हुआ हूं। मित्रों, पूर्व की सरकारों के बनाए रास्तों से अलग चलकर आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने विकास की एक नई राह बनाई है। भारत को अपना घर और प्रत्येक भारतवासी को अपना परिवारजन माना है। जहां कांग्रेस की सरकारों ने हर अवसर में घोटाले, भ्रष्टाचार और जनता को लूटने के मौके ढूंढे, वहीं घर के बड़े के रूप में प्रधानमंत्री जी ने विषम परिस्थितियों में भी राष्ट्र सेवा सर्वप्रथम के सिद्धांतों को सर्वोपरि में रखा। राष्ट्र के चौमुखी विकास के लिए मोदी जी ने अनेक जन कल्याणकारी योजनाओं को लागू किया और सामान्य मानवी की जरूरतों एवं अधिकारों का विशेष रूप से ध्यान रखा। मोदी सरकार के द्वारा संचालित इन योजनाओं से देश के करोड़ों गरीब, वंचित, शोषित एवं पीड़ित समाज के लोगों को सीधा लाभ मिल रहा है। पूर्व की सरकारें जहां केवल जाति, धर्म और क्षेत्र के आधार पर योजनाओं का आवंटन करती थी, वहीं मोदी जी ने कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से कामाख्या तक हर तबके के लोगों तक जनहितैषी योजनाओं को पहुंचाने का कार्य किया। हालात ये थे कि जहां पूर्व में नेता कहते थे अगर वे 100 पैसे भेजते थे तो जनता के पास मात्र 15 पैसे ही पहुंच पाते थे और बीच का 85 पैसा बिचौलिए गबन कर जाते थे। पर मोदी जी ने इस परंपरा को तोड़ा और जरूरतमंदों तक डीबीटी अर्थात डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर के माध्यम से पैसा सीधा उनके खातों में पहुंचाया। डीबीटी के जरिए मोदी सरकार ने अभी तक 34 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा सीधे लाभार्थियों तक पहुंचाए हैं। प्यारे देशवासियों, आपको याद होगा 2014 से पहले जब भी किसी सरकारी योजना की घोषणा होती थी, उनके लाभ में हिस्से का प्रतिशत तय हो जाता था। आमजन के मन में ये धारणा थी कि सरकार की योजना का लाभ उसे मिलेगा भी या नहीं, क्योंकि बिचौलियों ने ऐसा मक्कड़ जाल बुना था कि हर लाभार्थी को अपने लाभ का एक हिस्सा बिचौलियों को देना पड़ता था। पर इस समस्या के समाधान के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जैम की ट्रिनिटी लागू की है। जे का अर्थ है प्रधानमंत्री जनधन योजना, ए का अर्थ है आधार कार्ड की व्यापक पहुंच और एम का अर्थ है मोबाइल बैंकिंग। मित्रों, 2014 से पहले जहां देश की 55 करोड़ से अधिक की आबादी बैंकिंग सिस्टम से भी नहीं जुड़ी थी, मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद जनधन योजना के तहत देश में लगभग 55 करोड़ से अधिक नए बैंक खाते खोले गए हैं। इससे पहले न तो देश का बैंकिंग सिस्टम देश की जनसंख्या में छिपी अपार संभावना का लाभ उठा पा रहा था और न ही देश की जनता इस वैश्विक सिस्टम से जुड़ पा रही थी। बैंकिंग सिस्टम में सुधार के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने व्यापक स्तर पर आधार कार्ड को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ने का अभियान चलाया। व्यापक स्तर पर बैंक खाते खुलवाना और हर बैंक खाते को आधार कार्ड से जोड़कर मोदी जी ने डीबीटी की नींव रखी। मोबाइल बैंकिंग से तात्पर्य मोबाइल फोन के माध्यम से बैंकिंग से है। अधिकांश बैंक आज मोबाइल बैंकिंग सेवाएं प्रदान करते हैं, जो आपको विभिन्न बुनियादी कार्य करने में सक्षम बनाती है, जिसके लिए पहले आमतौर पर बैंक में लाइन में लगना पड़ता था। मोबाइल बैंकिंग का सबसे प्रमुख लाभ यह है कि ये आपका समय बचाता है और आपको दुनिया के किसी भी कोने से 24 इंटू सेवन बैंकिंग करने की सुविधा देता है। आपको याद होगा, कांग्रेस शासन में बैंक ट्रांजैक्शन करने के लिए बैंक की लाइन में लगना पड़ता था और रविवार रविवार को कोई ट्रांजैक्शन नहीं हो पाते थे। लेकिन मोदी सरकार में आज कोई भी व्यक्ति किसी भी समय, किसी भी दिन, किसी को भी अपने मोबाइल फोन से पैसे ट्रांसफर कर सकता है। मित्रों, मोदी जी के नेतृत्व में देश ने वैश्विक क्षमताओं का उत्कृष्ट उदाहरण यूपीआई प्रणाली के रूप में प्रदर्शित किया है। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस भारत के डिजिटल भुगतान परिदृश्य में एक गेम चेंजर के रूप में उभरा है, जिसने लोगों के लेन देन के तरीके में क्रांति ला दी है और कैशलेस अर्थव्यवस्था का अर्थव्यवस्था का मार्ग प्रशस्त किया है। सरकार समर्पित समर्थित भुगतान प्रणाली के रूप में यूपीआई ने वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने, डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने और भारत को डिजिटल रूप से सशक्त राष्ट्र में बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। भारत ने ऐतिहासिक यूपीआई प्रणाली की शुरुआत की और पूरे विश्व को उसका कुशल संचालन करके भी दिखाया है। आज एक रेडी विक्रेता से लेकर के बड़े बड़े मॉल तक यूपीआई का लाभ उठा रहे हैं। आज घर बैठे ही जनता मोबाइल बैंकिंग और यूपीआई के माध्यम से प्रतिदिन करोड़ों का लेन देन कर रहे हैं। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई ने न केवल भारत के वित्तीय विकास की आधारशिला का मार्ग प्रशस्त किया, बल्कि नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान इसने बिल गेट्स जैसी वैश्विक हस्तियों की सराहना भी बटोरी है। आज श्रीलंका, सिंगापुर, मॉरिशस, भूटान, नेपाल, संयुक्त अरब अमीरात और फ्रांस जैसे देश भी इस प्रणाली से जुड़ चुके हैं। मित्रों, आज़ादी के उनसठ साल बाद भी कांग्रेस सरकार में गरीबी भारत की सबसे बड़ी और सबसे गंभीर समस्याओं में से एक बनी हुई थी। वस्तुतः इस समस्या के समाधान में केंद्र और राज्य दोनों सरकारें अपने गरीबों की सुरक्षा के लिए नकदी और वस्तु हस्तांतरण की एक विशाल श्रृंखला संचालित करती है। पहले इन योजनाओं और समाधानों का लाभ जनता तक पूरी तरह से पहुंच ही नहीं पाता था। मोदी सरकार ने इस सब्सिडी को सीधे लाभार्थी के खाते में हस्तांतरण करना शुरू किया, जिसे अक्सर प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण या डीबीटी कहा जाता है। डीबीटी को लागू करना न केवल भारतीय सब्सिडी प्रणाली में लीकेज को कम करने का एक साधन है, बल्कि यह भी सुनिश्चित करना है कि समाज में गरीबों और कमजोर लोगों को कम लागत और समयबद्ध रूप से उनके हक का लाभ मिले। भारत एक कृषि प्रधान देश है। पूर्व की सरकारों की उपेक्षा और दलालों से परेशान किसान आर्थिक रूप से हमेशा कमजोर होते गए, पर मोदी जी ने डीबीटी के माध्यम से किसान सम्मान निधि का पैसा सीधा किसानों के खातों में डालकर बिचौलियों, दलालों और घूसखोरों पर लगाम लगाई। पहले जहां गरीब वर्ग को सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता था, अपने हक का हिस्सा बिचौलियों को देना पड़ता था, पर आज हर वर्ग के हर व्यक्ति के पास अपना बैंक अकाउंट है और हर लाभार्थी को केंद्र की योजनाओं का लाभ बिना किसी दलाली के सीधा उनके बैंक खाते में मिल रहा है।
एक सक्षम नीति व्यवस्था, सक्रिय सरकारी पहल और सहायक नियामक प्रशासन ने वित्तीय क्षेत्र में निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की संस्थाओं द्वारा आबादी के एक बड़े हिस्से की उपेक्षा जैसी दीर्घकालीन चुनौतियों को नियंत्रित करने का कार्य किया। आईएमएफ ने भारत की डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजना की सराहना की, जो लाखों लोगों तक पहुंची है और जिसने विशेष रूप से महिलाओं, बुजुर्गों और किसानों को लाभान्वित किया है। भारत के इस कदम को देखते हुए वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने भी अन्य देशों से सब्सिडी देने की बजाय लक्षित नकदी हस्तांतरण की इस पहल को अपनाने का आग्रह किया है। भाइयों और बहनों, मोदी सरकार की ये सभी उपलब्धियां दर्शाती है कि पिछले दस वर्षों में देश की तस्वीर बदली है। विकास के पथ पर भारत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी बिना रुके, बिना थके भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं। इस यात्रा में सबसे अहम जिम्मेदारी हम सभी की है। विकसित भारत की ये यात्रा अनवरत जारी रहे, इसके लिए हमें मोदी जी को मजबूत करना है। मोदी जी के परिवारजनों को कमल के फूल का बटन दबाकर भाजपा को 370 और एनडीए को 400 से अधिक सीटों पर विजयी बनाना है और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाकर भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है। अब की बार 400 पार कर फिर से बनाए मोदी सरकार।
भारत के सभी युवा साथियों को मेरा सादर प्रणाम एवं नमस्कार। मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और मोदी के परिवार का एक सदस्य गजेंद्र सिंह शेखावत आगामी लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी के विचार आपसे साझा करने के लिए मोदी का परिवार रूपी जनता के बीच उपस्थित हुआ हूं। मित्रों, दशकों तक पिछड़ेपन का दंश झेलता रहा भारत आज माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विकास के नए आयाम स्थापित कर रहा है। पिछले दस वर्षों में मोदी सरकार ने अपनी नीतियों और योजनाओं से पूरे देश की तस्वीर बदल दी है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश में राजनीति का एक नया दौर शुरू हुआ है। इसके साथ ही यह भी सुनिश्चित किया गया कि देश के हर तबके को, हर नागरिक को योजनाओं का लाभ मिल सके।
आगामी लोकसभा चुनाव में जनता को विकास के मंत्र पर देश को आगे बढ़ाने वाली भाजपा सरकार और करोड़ों के घपले घोटाले करने वाले इंडी गठबंधन के बीच चुनाव करना है। भाइयों बहनों, श्री नरेंद्र मोदी जी ने गरीब कल्याण, महिलाओं, युवाओं और अन्नदाताओं के विकास के साथ साथ पर्यावरण की भी चिंता की है। मोदी जी की अगुवाई में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने देश को स्वच्छता, न्याय, विकास और समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास किया और सफलता भी प्राप्त की। साथियों, वर्षों तक भ्रष्टाचार में लिप्त और सत्ता का सुख भोगने वाली सरकारें जो कुछ नहीं कर पाई, वह भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मात्र 10 वर्षों में करके दिखाया है। सामूहिक प्रयास और विश्वसनीयता के साथ मोदी जी की विकास की नीतियों ने समाज के सभी वर्गों, विशेषकर वंचितों पर सकारात्मक प्रभाव डाला है। आज प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के माध्यम से देश के 80 करोड़ वंचित लोगों को मुफ्त राशन मिल रहा है, जिसका परिणाम यह हुआ कि देश के 25 करोड़ लोग गरीबी की रेखा से बाहर आए हैं। इसी तरह आयुष्मान भारत योजना के गरीबों के लिए मील का पत्थर साबित हुई है, जिसके तहत हर परिवार को 5 लाख रुपए तक की निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। आज़ादी के 70 वर्षों के बाद भी देश में महिलाएं शौचालय जैसे मूलभूत सुविधाओं से वंचित रही और इतने वर्षों में इसको लेकर कोई भी प्रभावी कदम नहीं उठाए गए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने प्रथम कार्यकाल में ही देश के गरीबों और विशेषकर महिलाओं के लिए स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय बनवाने की पहल की। आज देश में 12 करोड़ से अधिक घरों में शौचालय बनाए जा चुके हैं। महिलाओं की सुविधा के महत्व को समझते हुए उज्ज्वला योजना के माध्यम से 10 करोड़ से अधिक एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराए गए, जिसका सबसे अधिक लाभ वंचित, पिछड़े, दलित और आदिवासी माताओं बहनों को हुआ है। सुकन्या समृद्धि योजना के तहत 3 करोड़ इकसठ लाख खाते खोले गए, जिससे बेटियों के माता-पिता को वित्तीय बल मिला। साथियों, गंगा जी के किनारे की पूरी पट्टी आज़ादी के बाद विकास में कहीं पीछे छूट गई थी। इस वजह से लाखों लोगों को गंगा के किनारे से पलायन करना पड़ा। बीते 70 सालों में गंगा और उसकी सहायक नदियों में बढ़ते प्रदूषण ने पर्यावरण को तो प्रभावित किया ही, साथ ही तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य पर भी इसका बुरा असर पड़ा। इसी स्थिति को बदलने के लिए भाजपा सरकार ने नमामि गंगे नाम से एक एकीकृत गंगा संरक्षण मिशन की शुरुआत की। नमामि गंगे अभियान आज देश के विभिन्न राज्यों के लिए एक मॉडल बनकर उभरा है। आज न केवल गंगा स्वच्छ हुई है, बल्कि उनकी तमाम सहायक नदियां भी स्वच्छ हो रही हैं। जब कांग्रेस सत्ता में थी तो नदियों के विकास और स्वच्छता की उपेक्षा तो की ही गई, बल्कि उन्होंने हरिद्वार में हर की पौड़ी पर पवित्र मां गंगा को एक नहर तक घोषित कर दिया था, ताकि खनन और लूट माफिया अपना खेल खेल सकें। श्री नरेंद्र मोदी जी ने दूरदर्शी सोच और विजन के साथ इस मुद्दे पर विशेष ध्यान दिया और नमामि गंगे मिशन के तहत स्वीकृत तीन सौ तिरपन योजनाओं में से एक सौ अठहत्तर योजनाएं पूरी करके गंगा को निर्मल बनाने में सफलता भी प्राप्त की। यूनाइटेड नेशंस ने नमामि गंगे मिशन को इकोसिस्टम को रिस्टोर करने वाले दुनिया के टॉप टेन इनिशिएटिव्स में शामिल किया है। ये और भी प्रसन्नता की बात है कि पूरे विश्व के एक सौ साठ ऐसे इनिशिएटिव्स में नमामि गंगे को यह सम्मान मिला है। साथियों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की ओर से राजस्थान की जनता को दी गई ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट की गारंटी भी पूरी हुई है। ईआरसीपी पूर्वी राजस्थान के तेरह जिलों की आबादी की प्यास बुझाने के लिए जीवन रेखा बनने जा रही है। इस प्रोजेक्ट से राजस्थान और मध्य प्रदेश की बड़ी आबादी पेयजल और सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध होने के साथ साथ दो दशक पहले पूर्व प्रधानमंत्री श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी का नदियों को जोड़ने का देखा गया सपना भी पूरा होने जा रहा है। राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के दूर दराज के इलाकों में पानी का गंभीर संकट था, जिसके चलते माताओं बहनों को मुसीबतों का सामना करना पड़ता था। श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भाजपा सरकार ने दूर सुदूर गांवों के हर घर तक शुद्ध पेयजल पहुंचाने के संकल्प के साथ जल जीवन मिशन की शुरुआत की। दो हज़ार चौबीस तक हर ग्रामीण घर में नल का कनेक्शन सुनिश्चित करने के लिए हर घर जल मिशन पर तेजी से कार्य किया गया। इस योजना के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में आंगनबाड़ी केंद्र, स्कूल, ग्राम पंचायत भवन, स्वास्थ्य केंद्रों तक भी पानी के कनेक्शन उपलब्ध कराए जा रहे हैं। आज देश के चौदह करोड़ परिवारों को हर घर जल मिशन के तहत नल कनेक्शन से शुद्ध जल मिल रहा है। भाइयों बहनों, मोदी सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में जल शक्ति अभियान की भी शुरुआत की, जिसके तहत पंजाब के बीस जिलों सहित भारत के दो सौ छप्पन जिलों के जल संकटग्रस्त ब्लॉकों में भूजल की स्थिति सहित पानी की उपलब्धता में सुधार किया गया है। दुनिया भर में प्रसिद्ध इजरायल जल तकनीकी का प्रयोग आज पंजाब में जल संरक्षण के लिए किया जा रहा है। इस पहल से न सिर्फ भूजल को बचाने में मदद मिली है, बल्कि किसानों और सरकार पर बोझ भी कम हुआ है और पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा भी मिला है।
भूजल प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय ने भी सात राज्यों के कुछ जल संकटग्रस्त ग्राम पंचायतों में अटल भूजल योजना शुरू की है। इस योजना के तहत राज्यों को कुशल जल उपयोग, कृषि पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इसके अलावा माननीय प्रधानमंत्री जी ने 24 अप्रैल 2022 को अमृत सरोवर मिशन को शुरू किया, जिसका उद्देश्य आज़ादी के अमृत महोत्सव के उत्सव के तहत देश के प्रत्येक जिले में 75 जल निकायों का विकास और कायाकल्प करना है। साथियों, अगर सही मायने में कोई सरकार भारत का विकास कर सकती है तो वह मोदी जी की सरकार है। भारतीय जनता पार्टी ने यह सिद्ध कर दिया है कि जब सत्ता एक छोर से पैदल चलकर समाज के अंतिम छोर तक पहुंचती है, तब रामराज्य का प्रारंभ होता है। पूरे देश को आज यह विश्वास है कि माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के तीसरे कार्यकाल में आगामी पांच वर्ष भारत को वैश्विक आर्थिक शक्ति बनाने वाले और एक स्थिर, समर्थ और सशक्त देश के निर्माण के होंगे। इसीलिए आपसे निवेदन है कि इस चुनाव में भाजपा को आप अपना अमूल्य मत देकर प्रचंड बहुमत से विजयी बनाएं। 400 पार में एक योगदान आपका भी। जय हिंद, जय भारत।
सुन, तुझे पता है यूएस और ईयू की कंबाइंड पॉपुलेशन कितनी है?
मतलब मुझे क्या पता?
यूएस और यूरोपियन यूनियन की कंबाइंड पॉपुलेशन से कहीं ज्यादा 97 करोड़ वोटर्स हैं हमारे देश में।
इतने सारे वोटर्स?
दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी और उसका सबसे बड़ा त्योहार election.
Oh my God, 10,000 followers.
55 lakhs.
What?
55 lakh EVM machines, 10 lakh से ज्यादा पोलिंग स्टेशंस। ये है ना अमेजिंग नंबर्स।
Really?
Yeah, see?
Cool यार।
I know.
हाँ भाई, बाकी लोग कहाँ गए आज?
छुट्टी पर है सब। क्यों? क्या करें साहब, कहाँ संभलते इतने लोग।
एक करोड़ से ज्यादा ऑफिशियल्स होते हैं ड्यूटी पर हर बार, वो भी पूरी तरह से तैयार। इलेक्शन की बात कर रहा हूँ, देश का कोई कोना नहीं छूटता इलेक्शन कमीशन से, और तुमसे ये लोग नहीं संभलते।
क्या बात है साहब।
बेटा, अभी अभी तो इंडिया आए हो, आते ही कार की बुकिंग होने लग गए।
हाँ भाई, कार तो बुक हो गई तेरी, लेकिन थोड़ा टाइम और लगेगा।
कम से इतने सारे कैंडिडेट्स, इतनी सारी पार्टियां, फिर भी इलेक्शन का रिजल्ट इतनी जल्दी आ जाता है, और वो भी बिना किसी दिक्कत के, है ना कमाल? और तुम कह रहे हो कि हमारे छोटे से काम के लिए और टाइम लगेगा।
वो इलेक्शन कमीशन है, मैं नहीं।
Chunav ka Parv, देश का गर्व।
मेरे प्यारे देशवासियों, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, हमारी पार्टी और सरकार द्वारा किए गए विकास कार्यों को साझा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। अपना मत देने से पहले आपको ये तय करना होगा आपको कैसी सरकार चाहिए, अपने परिवार का विकास करने वाली या देश को विकसित कराने वाली। मित्रों, आपको याद होगा कि कांग्रेस शासन में देश के अंदर की हालात अत्यंत खराब थे। आए दिन आतंकवादी हमलों और विस्फोटों की खबर आती थी। मित्रों, कांग्रेस सरकार तो आतंकवादियों पर कार्रवाई करने की बजाय उन्हें रात्रि भोज पर बुलाती थी। आपको पूर्व प्रधानमंत्री की एक अलगवादी आतंकवादी के साथ तस्वीर तो याद ही होगी। पिछले दस सालों में मोदी सरकार के कार्यकाल का मूल मंत्र रहा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। एक और महत्वपूर्ण फोकस इन दस वर्षों में रहा है अंत्योदय से सर्वोदय। तीसरा फोकस रहा है इन दस सालों में जीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन। उदाहरण के तौर पर आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के फ्लैगशिप मिशंस जैसे स्वच्छ भारत मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, smart cities mission, Amrut mission, PM Svanidhi के द्वारा हम विमेन सेंट्रिक डेवलपमेंट से विमेन लेड डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। मोदी जी ने कई दशकों से पेंडिंग महिला आरक्षण कानून लागू किया और मेरा ये मानना है जिस भी क्षेत्र में महिलाएं आई हैं उस क्षेत्र में 20 से 30 प्रतिशत प्रोडक्टिविटी में वृद्धि हुई है और इससे जीडीपी भी दुनिया भर में बढ़ा है। उदाहरण के तौर पर 2004 से 2014 तक शहरी क्षेत्र में टोटल इन्वेस्टमेंट एक लाख अठहत्तर हजार करोड़ था, जब 2014 से 2024 तक ये रकम बढ़कर 18 लाख करोड़ तक पहुंच गई है। एक और तुलना के तौर पर ये साफ होता है, 2014 से 2024 तक शहरी क्षेत्र में एक करोड़ 18 लाख घर सैंक्शन हुए और इनमें से बयासी लाख घर लाभार्थियों को दिए जा चुके हैं। बाकी के घर भी शीघ्र लाभार्थियों को मिलेंगे। जबकि 2004 से 2014 तक केवल 12 लाख घर सैंक्शन हुए और मात्र 8 लाख घर कंप्लीट हुए। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का एक और अत्यंत महत्वपूर्ण मिशन रहा है, स्वच्छ भारत। इस मिशन को एक जन आंदोलन की तौर पर इम्प्लीमेंट किया गया। प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किले से ऐलान किया था कि महात्मा गांधी के 150वीं जन्मतिथि जब 2019 में मनाई जाएगी तो भारत ओपन डेफिकेशन फ्री होना चाहिए। हमारे देश की महिलाओं और बालिकाओं के लिए उनकी सेफ्टी और डिग्निटी में एक बड़ा कदम उनकी एम्पावरमेंट में रहा। शहरों में आम नागरिकों को अफोर्डेबल, कंफर्टेबल और environmental friendly public transport metro rail system के तहत उपलब्ध कराया गया। आज के दिन 945 किलोमीटर मेट्रो रेल ऑपरेशनल है और इसके अलावा 940 किलोमीटर अंडर कंस्ट्रक्शन है। अगले कुछ सालों में 20 शहरों में मेट्रो के साथ भारत विश्व में मेट्रो कनेक्टिविटी में दूसरे स्थान पर आ जाएगा। इन सारी उपलब्धियों को अगर आंकलन करें तो एक बात स्पष्ट होती है कि 2014 से 2024 तक मोदी सरकार का गवर्नेंस मॉडल रहा है कि delivery of goods and services वायदे को स्पीड, स्केल और करप्शन फ्री सिद्धांतों पर इंप्लीमेंट किया गया है। दोनों गवर्नेंस मॉडल में फ़र्क को समझने के लिए मैं एक उदाहरण आपसे साझा करना चाहता हूं। कुकिंग गैस या एलपीजी सिलेंडर, जो सिलेंडर्स आप रोज़ाना देखते हैं वे भारत में 1960 के, के आसपास में आ चुके थे, लेकिन 2014 तक देश में केवल 55% घरों में एलपीजी सिलेंडर्स पहुंच पाए। 10 साल पहले तक रिश्वत, ब्लैक मार्केटिंग और सिफारिश के बिना कनेक्शन और रिफिल मिलना कितना मुश्किल हुआ करता था। इतना ही नहीं, सरकार एलपीजी पर भारी सब्सिडी भी देती थी, लेकिन उसका फ़ायदा मिडलमैन को मिलता था, क्योंकि उन्होंने कभी लीकेज कम करने का कोई प्रयास ही नहीं किया। यही नहीं, ऑयल बॉन्ड्स जैसे फिस्कल टाइम बॉम्ब का इस्तेमाल कर आज की समस्या को अगली जनरेशन को पास ऑन कर दिया जाता था। अब आप इसकी तुलना मोदी सरकार के प्रयासों से कीजिए। हम एलपीजी कवरेज को 100% तक ले आए हैं और पिछले 10 वर्षों में एलपीजी कनेक्शन 14 करोड़ से 32 करोड़ 50 लाख हो चुके हैं। इनमें से 10 करोड़ 30 लाख कनेक्शन पीएम उज्ज्वला के तहत दिए गए, जिसमें लाभार्थियों को कनेक्शन के साथ स्टोव और रेगुलेटर भी फ्री मिलता है। उनकी सरकार ने डीजल की कीमत काफ़ी बढ़ाई और एक लाख इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए के तेल बॉन्ड जारी किए। आज हम उन पर तीन लाख बीस हज़ार करोड़ रुपया भुगतान कर रहे हैं। इसके विपरीत जब रूस यूक्रेन युद्ध के बाद सऊदी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से आयात की कीमतें 303 प्रतिशत बढ़ी, तब भारत में सिलेंडर की कीमत वृद्धि सिर्फ 70 प्रतिशत थी। हमारे पीएसयू ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, लेकिन सरकार ने उन्हें भरपाई की। इस तरह से दुनिया में बहुत अधिक ऊर्जा कीमतें के बावजूद भारतीय नागरिकों को अधिक इन्फ्लेशन से बचाया गया। जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय कीमतें कम हुई, पीएम मोदी जी ने उज्ज्वला लाभार्थियों के लिए एलपीजी सिलेंडर की कीमत सिर्फ पाँच सौ रुपये कर दी। याद रखना चाहिए कि भारत में एलपीजी की कीमतें उत्पादक देशों, पड़ोसी देशों और विकसित देशों से भी कम हैं। हमारी सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि हमारी इन्फ्लेशन रिकॉर्ड किसी भी पिछली सरकार से बेहतर रहा है। यूरोप में युद्ध के दौरान बढ़ती पेट्रोल डीजल की कीमतों पर मोदी सरकार सतर्क रही। मोदी जी ने दो बार पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी घटाई। दूसरी ओर विपक्ष शासित राज्यों ने वैट घटाने से इनकार कर दिया।
वहाँ पेट्रोल डीजल की कीमतें भाजपा शासित राज्यों से 10 से 15 रुपए प्रति लीटर अधिक रही और अब भी है। विपक्ष का हर परिवार के एक महिला के खाते में एक लाख रुपए जमा करने जैसे पूरी तरह से झूठ के वादे कर रहा है। सिर्फ इस योजना के लिए ही सालाना 32 लाख करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी, जबकि भारत सरकार का एक्सपेंडिचर बजट ही टोटल 35 लाख करोड़ है। इसलिए उनका वादा पूरी तरह झूठा है। इसके विपरीत मोदी की गारंटी आयरन क्लैड है, जिसका पूरा होने की भी गारंटी है। देश को विकसित और आत्मनिर्भर बनाने की यात्रा में सबसे अहम भूमिका आपको निभानी है। आपको कमल के फूल पर बटन दबाकर भाजपा को विजयी बनाना है और श्री नरेंद्र मोदी जी को फिर से सेवा का मौका देना है। धन्यवाद।
इस देश के अन्नदाताओं, नारी शक्ति और महान भारत की सबसे बड़ी ताकत युवाओं को मेरा सादर प्रणाम और नमस्कार। मैं डॉक्टर अजय आलोक, भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता, लोकतंत्र की भाग्य विधाता जनता और मोदी के परिवार यानी आप के समक्ष पार्टी के विचार और पिछले एक दशक में हुए अभूतपूर्व परिवर्तन की कहानी को साझा करने के लिए प्रस्तुत हुआ हूं। जनता के लिए बने लोकतंत्र में जनता द्वारा सबसे अहम भूमिका निभाने का समय आ गया है। समय आ गया है कि अगले पांच वर्षों के लिए अपने प्रधान सेवक को चुनने का। समय आ गया है कि अपने परिवार की तरह पिछले दस वर्षों में बिना अवकाश लिए देश के विकास के लिए प्रतिबद्ध रहने वाले आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और सत्ता को अपने परिवार की जागीर मानने वाले गठबंधन के बीच चुनाव करने का। प्यारे देशवासियों, आज देश में चहुमुखी विकास स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। बड़े बड़े हाईवे से लेकर गांव तक सड़कों का जाल फैलना, हवाई अड्डों की संख्या बढ़ने से लेकर जल मार्ग पर सरकार का भारी निवेश करना और रेलवे स्टेशनों का नवीनीकरण से लेकर हाईटेक तकनीक का उपयोग, यह सभी मोदी सरकार की विकसित भारत की परिकल्पना के लिए प्रतिबद्धता के कारण ही संभव हो पाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बखूबी जानते हैं कि विकसित भारत के इमारत की नींव मजबूत बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर है और उन्होंने विगत दस वर्षों में तेजी से इसके लिए काम किया। भाइयों बहनों, जरा सोचिए, 2014 से पहले देश में मात्र 25,700 किलोमीटर सड़कों का निर्माण हुआ और वहीं मोदी सरकार के 14 से 24 यानी 10 साल के कार्यकाल में लगभग 55,000 किलोमीटर सड़कों का निर्माण पूर्ण किया गया।
2014 तक देश पे महज 78 हवाई अड्डे थे, 78, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने महज एक दशक में 71 हवाई अड्डे और बनाकर एक सौ उनचास, वन फोर्टी नाइन शहरों को हवाई कनेक्टिविटी से जोड़ा। 2004 से 14 तक महज 12 किलोमीटर प्रतिदिन की रफ्तार से सड़कें बनाई गई थी, लेकिन मोदी सरकार ने सड़क निर्माण की गति को लगभग ढाई गुना बढ़ाया गया और 28 किलोमीटर प्रतिदिन की रफ्तार से सड़कों का निर्माण किया गया। सिर्फ सड़कें ही नहीं, सड़कों पर यात्रा की गति बढ़ाने के लिए भी कुशल नीतियां बनाई गई हैं। परिणाम स्वरूप जहां 2014 में टोल प्लाजा पर आपको लगभग 12 मिनट का इंतजार करना पड़ता था, 23 में यही घटकर लगभग 47 सेकंड के इंतजार में आप किसी भी टोल प्लाजा को पार कर जाते हैं। प्यारे देशवासियों, मोदी सरकार ने देश के कोने-कोने तक पक्की सड़कें, रेल नेटवर्क, बिजली, पानी, अन्य मूलभूत सुविधा पहुंचाई हुई। मार्च 2014 तक देश की बिजली उत्पादन की क्षमता मात्र दो सौ उनचास गीगावाट थी, 249 गीगावाट। लेकिन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में दिसंबर 2023 तक भारत की बिजली उत्पादन क्षमता को बढ़ाकर 429 गीगावाट तक पहुंचाया गया, चार सौ उनतीस गीगावाट। पहले ग्रामीण इलाकों में, गांवों में दिन में कई-कई घंटे बिजली काटी जाती थी, लेकिन आज हर घर बिजली से रोशन हो रहा है और बिजली कटौती न के बराबर होती है। 2014 तक देश के मात्र 5 शहरों में मेट्रो संचालन होता था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज 20 से अधिक शहरों में लोग मेट्रो से यात्रा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में भारत का विश्व में 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनना और इस संकल्प के साथ कि हम तीसरी अर्थव्यवस्था भी बनेंगे, स्पष्ट रूप से प्रगति के पथ पर तेजी से आगे बढ़ते भारत की तस्वीर दुनिया के सामने रखता है। भाइयों बहनों, ये सभी उपलब्धियां दर्शाती हैं कि पिछले 10 वर्षों में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश की तस्वीर में आमूल चूल परिवर्तन हुआ है। विकास के पथ पर देश के विकास की यह गति सिर्फ इस कारण से संभव हो पाई है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिछले 10 वर्षों में बिना कोई अवकाश लिए विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि के लिए प्रतिबद्ध रहे। विकसित भारत की इस यात्रा में सबसे अहम भूमिका देश के मतदाताओं की है, यानी आपकी है। मोदी जी के परिवारजनों को, यानी आपको, कमल के फूल का बटन दबाकर भाजपा को 370 बड़ा इंपॉर्टेंट नंबर है और एनडीए को 400 से अधिक सीटों पर विजयी बनाना है। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद न केवल भारत प्रगति के पथ पर गति से बढ़ेगा, बल्कि भारत विश्व गुरु के स्थान को दोबारा हासिल करने की दिशा में भी तेजी से अग्रसर होगा।
देश को भ्रष्टाचार मुक्त रखने के लिए 400 सीटों में एक योगदान आपका भी जरूरी है। तो अब की बार 400 पार कर फिर से बनाएं मोदी सरकार। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
हेलो, हाँ बोल। अरे तेरी आवाज नहीं आ रही यार। ऑटो, मैं तुझे पहुंच के फोन करता हूँ ना। हाँ बस अड्डा भैया, थोड़ा जल्दी चलना। हाँ भैया। नहीं यार ऐसे नहीं होता है यार, तू मेरी बात सुन, सिर्फ दो दिन की बात है, मैनेज क्यों नहीं कर लेते यार?
भैया पाँच मिनट रुक सकते हैं क्या प्लीज?
क्या? अच्छा ठीक है, पर जल्दी। हाँ बोल, क्या बोल रहा था? क्या तुझे पता है कि मैं दो दिन के लिए अपने गांव जा रहा हूँ, उसके बाद भी तू मुझसे ये सब बोलेगा तो मुझे कैसा लगेगा? तुझे मैं बाद में बात करता हूँ, ठीक है? हाँ कल। हाँ किधर?
वो भैया वोट डालने गए थे, हमारा वोट भी तो जरूरी है, जैसे आप अपना वोट दिए होंगे।
नहीं तुम चलो यार, मेरी बस मिस हो जाएगी।
जी भैया।
अरे चाचा आप आ गए?
गांव में कोई दिख ही नहीं रहा, कहाँ गए सब?
आपको नहीं पता आज वोट का दिन है, सारे वोट देने के लिए गए हैं।
वो भैया वोट डालने गए थे।
सारे वोट देने के लिए गए हैं।
हमारा वोट भी तो जरूरी है।
चाचा आप कहाँ जा रहे हो?
बस थोड़ी देर में आया।
चुनाव का दिन छुट्टी का दिन नहीं, ये जिम्मेदारियां निभाने का दिन है।